जय हिंद। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि अगर हम म्यूचुअल फंड में एसआईपी के माध्यम से निवेश करते हैं या फिर लमसम के माध्यम से निवेश करते हैं तो हमारा पैसा कितने समय में डबल हो जाएगा। यानी कि हम जो भी पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं उतना ही पैसे का रिटर्न हमें कितने समय में मिल जाएगा। देखिए, बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको अपना पैसा चार गुना, आठ गुना, दस गुना नहीं करना होता है। वो सिर्फ ये सोचते हैं कि जो भी पैसा हम इन्वेस्ट कर रहे हैं वो हमारा डबल हो जाए, तो वो डबल पैसा हमारा कितने समय में हो जाएगा। देखिए, आज की वीडियो के अंदर में जो भी कैलकुलेशन मैं आप सभी को दिखाने जा रहा हूँ वो कैलकुलेशन नॉर्मल सिचुएशन की है। एक औसत रिटर्न हम कैलकुलेट करेंगे, क्योंकि कितना रिटर्न मिलेगा हमें ये पूरी तरह से stock market के ऊपर में डिपेंड करता है। अगर stock market अच्छा रहता है, अच्छा करता है, तो समय से पहले भी हमारा पैसा डबल हो सकता है, और अगर stock market की सिचुएशन कुछ ठीक नहीं रहती है तो कुछ ज़्यादा समय भी लग सकता है। तो पूरी तरह से डिपेंड करता है stock market के ऊपर में। तो हम जो आज कैलकुलेशन करने वाले हैं वो नॉर्मल सिचुएशन की करेंगे, एक औसत रिटर्न की करेंगे कि अगर हमें इतना औसत रिटर्न मिल जाता है तो कितने समय में हमारा पैसा डबल हो जाएगा। तो इसके लिए मैं आप सभी को लेकर चलता हूं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और वहीं पर आप सभी को कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा कि कितने समय में हमारा पैसा डबल हो जाता है। तो चलिए लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। तो अब आप देख सकते हैं हम आ गए हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर और सबसे पहले हम लमसम का ही कैलकुलेशन देख लेते हैं। लमसम का मतलब क्या हुआ? लमसम का मतलब ये हुआ कि जो भी पैसा है आपके पास उन सारे पैसा को जो भी म्यूचुअल फंड आपको पसंद आता है उसमें एक ही बार में आपने इन्वेस्ट कर दिया या फिर आपने वन टाइम इन्वेस्ट कर दिया। आप कह लीजिए लमसम या फिर सारा पैसा एक ही बार में इन्वेस्ट करना, या फिर आप ये कह सकते हैं वन टाइम इन्वेस्ट करना, तीनों चीज़ें एक ही हैं। इसका मतलब यही होता है कि आपके पास जो भी पैसा है उन सारे पैसे को आपने एक ही बार में जो भी म्यूचुअल फंड पसंद आता है उसमें अपना इन्वेस्टमेंट कर दिया। और हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है एग्जाम्पल के लिए एक लाख रुपए का लेकर के चल रहे हैं। आपके पास कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। और हमारा उद्देश्य ये अमाउंट दिखाना नहीं है, हमारा उद्देश्य ये जानना है कि अगर हम पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा पैसा कितने समय में डबल हो जाता है। तो अमाउंट दिखाना बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं है, हमारा उद्देश्य ये जानना है कि हम जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं वो कितने समय में डबल हो जाएगा। तो यहाँ पे अमाउंट ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर हम एक लाख रुपए म्यूचुअल फंड में वन टाइम लमसम कर देते हैं और हम अपना एक्सपेक्टेशन जो रिटर्न हमें मिलेगा वो पंद्रह परसेंट का करके चलते हैं, यानी कि हम ये मानकर चलते हैं कि हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलेगा, तो सिर्फ पाँच साल का समय लगेगा हमारे पैसे को डबल होने में। आप देख सकते हैं इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो एक लाख रुपए का है और इस पर जो एस्टिमेटेड रिटर्न जनरेट हो रही है वो एक लाख एक हज़ार रुपये की हो रही है। टोटल जो वैल्यू बन रही है वो दो लाख रुपए की बन रही है, यानी कि एक लाख रुपए हमने इन्वेस्ट किया और एक लाख रुपए का हमें रिटर्न जनरेट हो गया, तो हमारा टोटल जो अमाउंट है वो दो लाख रुपए का हो गया। तो अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है और हम पाँच साल तक निवेशित रह जाते हैं, यानी कि जो भी पैसा हम निवेश करने वाले हैं उसको पाँच साल तक छोड़ देते हैं, तो हमारा पैसा पाँच साल में डबल हो जाएगा।
अब तो रही यहाँ पे बात कि अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिला तो। अब देखिए कई ऐसे इन्वेस्टर होते हैं जो एग्रेसिव इन्वेस्टर होते हैं, जिनका रिस्की फंड में थोड़ा सा ज़्यादा एलोकेशन होता है तो रिटर्न भी थोड़ा सा ज़्यादा मिल सकता है। तो अगर हमें पंद्रह परसेंट से ज़्यादा रिटर्न मिल गया तो, अगर हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल गया तो, देखिए ऐसे तो मैं यही कहता हूँ कि आपको एक्सपेक्टेशन हमेशा पंद्रह परसेंट का ही लेकर के चलना चाहिए, लेकिन ये कैलकुलेशन है, हम कैलकुलेशन देख लेते हैं कि अगर हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल गया तो। तो यहाँ पे भी इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो सिमिलर है, एक लाख रुपए का ही है, लेकिन एक्सपेक्टेड जो रिटर्न है वो बीस परसेंट का है। अगर हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है और हम सिर्फ चार साल तक निवेशित रह जाते हैं तो हमारा पैसा डबल हो जाता है। आप देख सकते हैं कि इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो एक लाख रुपए ही है। एस्टिमेटेड जो रिटर्न जनरेट हो रही है वो एक लाख सात हज़ार रुपये हो रही है। टोटल जो वैल्यू बन रही है वो दो लाख सात हज़ार रुपये बन रही है, यानी कि एक लाख रुपये हमारा इन्वेस्टमेंट और एक लाख रुपये हमें रिटर्न मिल रहा है, तो टोटल जो वैल्यू है वो दो लाख रुपये का बन जा रहा है। तो अगर हम एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं, हमारी पोर्टफोलियो या फिर इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा एग्रेसिव है, हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है, तो हम सिर्फ चार साल में ही अपना पैसा डबल कर सकते हैं या फिर हमारा पैसा चार साल में ही डबल हो सकता है। मार्केट में सिचुएशन नॉर्मल रहती है, हम जैसा सोचे हैं वैसा होता है। एवरेज सी ए जी आर अगर हमें बीस परसेंट का मिल जाता है तो बिल्कुल हमारा एक लाख रुपए दो लाख रुपए बन जाएगा। तो अगर हम लमसम करते हैं पंद्रह परसेंट का अगर हमें रिटर्न मिलता है तो पाँच साल का समय लगेगा, और अगर हम लमसम करते हैं बीस परसेंट के आसपास का या बीस परसेंट का हमें रिटर्न मिल गया तो सिर्फ चार साल में ही हमारा पैसा डबल हो जाएगा। अब हम एस I P का भी कैलकुलेशन देख लेते हैं कि एस I P के माध्यम से अगर हम इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा पैसा कितने समय में डबल होगा। तो मैंने यहाँ पे मंथली इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है उसको पाँच हज़ार रुपये लिखा है। अगेन बोलूँगा कि यहाँ पे अमाउंट कोई ज़रूरी नहीं है, आपका कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। हमारे वीडियो का उद्देश्य ये जानना है कि हमारा पैसा कितने समय में डबल हो जाएगा। तो मानकर चलिए कि कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो पाँच हज़ार रुपये पर मंथ म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता है। एक्सपेक्टेड रिटर्न जो है पंद्रह परसेंट ही यहाँ पे भी लेके चल रहे हैं कि पंद्रह परसेंट का ही हमें रिटर्न मिल जाता है और हम नौ साल तक इन्वेस्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा वो पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये होगा और इस पर एस्टिमेटेड जो रिटर्न जनरेट होगी वो छः लाख चार हज़ार रुपये के आसपास में होगी। टोटल जो वैल्यू है वो ग्यारह लाख चौवालीस हज़ार रुपये के आसपास में बनेगी। अगर मैं इसे थोड़ा सा कम करूं, आठ साल कर दूं, तब आप देख सकते हैं कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट का अमाउंट है वो चार लाख अस्सी हज़ार रुपये हो रहा है और इस पर जो एस्टिमेटेड रिटर्न जनरेट हो रही है वो चार लाख उनचास हज़ार रुपये हो रही है। टोटल वैल्यू जो है नौ लाख उनतीस हज़ार रुपये हो रही है, यानी कि डबल से थोड़ा सा कम हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आठ से नौ साल के बीच में आपका जो पैसा है वो डबल हो जाएगा अगर आपको पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है तो।
तो अगर हमें एसआईपी के माध्यम से अपना पैसा डबल करना है और अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो आप ये मान करके चलिए कि लगभग आठ से नौ साल का समय लग सकता है। आठ से नौ साल का समय अगर हम दे देते हैं तो हमारा पैसा बिल्कुल यहाँ पे डबल हो जाएगा। अगर मार्केट में सिचुएशन नॉर्मल रहती है, हम जो एवरेज सी ए जी आर पंद्रह परसेंट का जोड़ कर चल रहे हैं उतना मिल जाता है, तो यकीनन हमारा पैसा डबल हो जाएगा। लेकिन अगेन अगर हम एक एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं तो हमारा जो पोर्टफोलियो का एलोकेशन है थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की फंड में है, तो जैसे स्मॉल कैप मिड कैप में थोड़ा ज़्यादा एक्सपोजर है तो, तो वहाँ पे रिटर्न भी थोड़ा सा ज़्यादा मिल सकता है। तो अब हम 20% सी ए जी आर या फिर एक्सपेक्टेशन जो रिटर्न है उसका कैलकुलेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी जो मंथली इन्वेस्टमेंट है वो पाँच हज़ार रुपये का ही है। एक्सपेक्टेड रिटर्न जो यहाँ पे है वो हमने 20% का ले लिया है और हमारा जो टाइम पीरियड है वो सात साल का है। यानी कि अगर हम पाँच हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं, बीस परसेंट का अगर हमें रिटर्न मिल जाता है और हम सात साल तक इन्वेस्ट कर देते हैं तो हमारा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट होगा वो चार लाख बीस हज़ार रुपये होगा। एस्टिमेटेड जो रिटर्न जनरेट होगी वो चार लाख संतानवे हज़ार रुपये के आसपास होगी। टोटल जो वैल्यू बनेगी वो नौ लाख सत्रह हज़ार रुपये के आसपास होगी, यानी कि डबल से भी थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे एक साल घटा दूँ तो यहाँ पे सात साल के जगह पे छः साल कर दूँ तो, तो अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है तीन लाख साठ हज़ार रुपये। एस्टिमेटेड जो रिटर्न जनरेट हो रही है वो तीन लाख सैंतीस हज़ार रुपये। टोटल जो वैल्यू बन रही है वो छः लाख संतानवे हज़ार रुपये के आसपास हो रही है, तो डबल से थोड़ा सा कम हो रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम एसआईपी के माध्यम से अपना पैसा डबल करना चाहते हैं और हमारी थोड़ी सी रिस्की पोर्टफोलियो है, एग्रेसिव पोर्टफोलियो है, हमें 20% का रिटर्न अगर मिल जाता है तो सिर्फ छः से सात साल में एसआईपी के माध्यम से भी हमारा पैसा डबल हो सकता है। तो हमने देखा कि अगर हम लमसम करते हैं और अगर हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो पाँच साल में पैसा डबल हो जाएगा। और हम लमसम ही करते हैं और अगर हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो हमारा पैसा सिर्फ चार साल में डबल हो जाएगा। और अगर हम एसआईपी करते हैं तो आप देख सकते हैं कि लगभग आठ से नौ साल का समय लगता है हमारे पैसे को डबल होने में, जब हमें पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलता है। और वहीं पे अगर हमें बीस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है तो आप देख सकते हैं कि छः से सात साल का समय लगता है हमारे पैसे को डबल होने में। तो आज की वीडियो में मैंने आप सभी को ये बताया कि अगर हम एसआईपी के माध्यम से इन्वेस्ट करते हैं या फिर लमसम के माध्यम से इन्वेस्ट करते हैं तो हमारा पैसा कितने समय में डबल हो जाएगा। तो आशा करता हूं आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के बीच जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी कंफ्यूजन दूर हो पाए, वो भी अवेयर हो पाए। इस वीडियो के आखिर में बस मैं आपसे इतना ही कहना चाहता हूं कि अपना और अपने फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगा इसी तरह के किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।